गीता स्प्रेकफास्ट तो फिर सुनिया स्टूडेंट टूपिक्चर दखाई गई है जो गीता की फैमली की पिक्चर साइद में से पिक्चर एक जैसी है लेकिन आपने क्या करना स्टूडेंट इसमें से सिक्स डिफरेंट जो उसको ढूड़ने है तो चलो स्टूडेंट आप पड़ते हैं लुक एड़ पिक्चर आफ फैमली हाविंगे ब्रेकफास्ट वोक विद पड़ना एंड़ स्टॉप सिक्स है फ्रेंट मिलते हैं तो स्टूडेंट अब पहुंचते हैं हम पेस नंबर 38 के उपर 38 के उपर क्या राइट किया वह पड़ते हैं तीन गर्स की स्टूरी है उनके फादर नंके मदर और उनकी होल फैमली उनके दादाजी और दादी के बारे में बाद की गई है स्टूडेंट आप पिक्चर को न्यां तकि देखिए घीता है से टोस्ट है किसके साथ घीता खान टोस्ट खान ढाहा typ कहरे जम टोस्ट के साथ है अधो इं прoth wife भॉल्ट यह उसका क Cookie हमेंश कर देखते हैं कि क्या इसे उसका यह ब्रेर्ट नहीं है अपा, फस्ट और फाल, अपा वहर्ड जो फादर के लिए जूस होता तो किनसी लंगिंज में होता? तामिल लंगिंज में, कौनसी तामिल lंगिंज में? फादर को क्या बोलते हैं? अपा, Usha and Amoha are having breakfast उशा और Amoha ने अपना breakfast जो लै लिया, खतम कर लिया, finish कर लिया, they have to go school, उन्होंने कहां पर जाना, school पर जाना, little गीता है, is on the bed, जो छोटी गुड़ी है, वो bed पर, उसका नाम क्या गीता, she thinks, वो क्या सोचती है, she is riding a horse, वो एक horse के उपर राइडिंग कर रहे, but it is a pillow, प्रन्तु ये क्या, पिलो है, तो इस पिलो है, लेकिन उसको क्या लग रहा, जे horse है, भी मैं horse के उपर एडिंग कर रहे हूं, suddenly चाने, गीता, smells something, गीता के face के उपर मस्कान आती है, she gets off her house and runs to the kitchen, वो पिलो को ऐसे लेके जाती है, जैसे अपने horse को लेके जाती है, किसकी तरफ लेके जाती है, kitchen की और, तो वो वहाँ पे जा सब्सक्राइब करते हैं, जो टोस्ट जैम के साथ है, उसका टेस्ट कौन से है, क्रची है, स्वीट है, गीता, लव सेट गीता, इसको बहुत अच्छे से लाइक करती है, किसको जैम टोस्ट को, उश्या अमा आफ नश्ट देर ब्रेक फास्ट, उश्या और अमा दोनों गर् अपना जो बेक फास्ट है, उसको फनिश कर लिए, खतम कर लिए, दे पिक अप देर बैक सेंड वेव गुडबाई, तो और वो अपने बैक को उठाते है, स्कूल के और चल पड़ते है, गीता को गुडबाई बोलते है, दे गो आफ टू स्कूल कहां पे चल जाते हैं, कौन, उसका जो गोड़ा वो भी साथ में चल पड़ता, उसको ऐसे लग रहा, जैसे एक पहाड़ी बनी पड़ी हूँ, अपने इसको पिलो कहां पे रख दिया था, बेड के उपर सीधा स्टेट, गीता क्लम्स, अप दा पिलो, गीता जो पिलो उसके उपर क्लम्ब हो जाते इसको पर चड़ जाती है, now she pretend she riding a horse, अब pretend means उता student पेश करना, pretend means पेश करना, अब उसको लगता है कि जैसे मैं एक कैमल के उपर बैठी हूँ, अब student पेश नमबर 39 पे हम पड़ रहे हैं, अब picture को भी देख सकते हैं, her camel is wife, sorry student, her camel is high, जो उसका उठा वो तो बहुत जादा हा आई है, the hump of camel is just right for gita hold, जो camel की hump गीता ने जस जर्फ उसी को पकड़ रखा, संडले, gita here is the sound of spoon, जल्दी गीता को जो spoon की अवाज है, spoon की अवाज को टिंकलिंग बोलते हैं, students जैसे हम spoon किसी गलास के अंदर, two spoon, one spoon गलास के अंदर रखते हैं, और उसको अवाज करते हैं, उस गीता को टिंकलिंग बोलते हैं, गीता को टिंकलिंग के अवाज सुनती है, तो क्या हो क्या रहा है, और तक किसन में, जे चानते हैं, अम्मा is making coffee for थथा, दादा जी को, ग्रैंट फादर जी को थथा, इन तामल लेंग्वाज में बोलते हैं, तो वो थथा के लिए coffee बना रह गीता, अपने camel से नीचे शलांग लगाती है, जम्प लगाती है, राइडिंग है, camel is hard work, वो बोलती है, camel के उपर राइड करना तो बहुत hard work है, बहुत ज्यादा मेनत लगती है, वो सोचती है कि अब मेरे को दूद पूइना चाहिए, फिर से kitchen की और दोड़ती है, I want some milk, अम्मा, and may I have a drop of coffee in my milk की दॉस्क, वो अपनी ममा को बोलती है, ममा मेरे को दूद चाहिए, और उसमें से कुछ coffee की drops भी चाहिए, उसमें से डाल देना, alright, ठीक है, says अम्मा, उसके मम मा क्या बोलते है, ठीक है, so, Geeta gets a cup of milk with a little coffee in it, थोड़ी सी coffee है, जिस cup के अंदर डाली होई, तो वो cup को लेती है, और milk को जल्दी जल्दी, she drink it up quickly, quickly means student, जल्दी जल्दी उसको पी जाती है, there is some milk around her mouth, उसके जो मूँ के आसपास दूद लग जाता, आप समझ सकते हो ने, जैस लाइक मुशिस, तो ऐसे लगता, जैसे उसके मुशिस लगे, अमा wipes it off, अमा फिर वाप उसको साफ करते है, wipe up होता है, wipe it means इसको साफ करना, soon it is a time for upper to leave office, जल्दी उसके पापा का टाइम हो जाता, कहां पी जाने के लिए, office जाने के लिए, अमा gives him breakfast, अमा उनके पापा को breakfast र हो जाते हैं, तो उसी चेयर के उपर आके गीता बैठ जाती है, may I also have idli, तो बोलते हैं कि अमा मेरे को भी idli चाहिए, अमा gives गीता idli, अपा it quickly and leave for office, पापा ने अपना breakfast की और जल्दी, office के लिए leave out हो जाते है, अमा एंड गो, अमा एंड गीता, go back to table, अमा और उसके जो बे चीनी के साथ वो finish कर लेते हैं, जिली को, she pushes the chair forward and pretend that it is a train, तो student जैसे हम chair के उपर बैठ के आगे पिछे होते हैं, तो ऐसे गीते भी करने लग जाती है, तो वो chair को बोलती है, तो मेरी train बनगी, that train goes शुक शुक शुक, वो बोलती है, मेरी train है, वो शुक शुक करती होई जा र दादी मा, Tamil language में पत्ती बोलती है, शुक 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 गीता, पत्ती इस रीडिंग न्यूस पेपर वो न्यूस पेपर पढ़ रहे है, गीता, आप जू राइडिंग ट्रेन, और याव जू हैड ब्रेकफास्ट पत्ती है, गीता, दादी मा, पूछती है कि आ बेटा, अपने खाल, ब्रेकफास्ट कर लिए ओ, क्या आप ट्रेन के पर ट्रावलिंग कर रहे हैं। शेज गीता गीता बोल दे नहीं दादी माँ अपनी जो देख सकते ओ फिक्टर में अपनी जो ट्रेन आ उसको दादी मा के सामने लाते हैं मा सेज गीता आई हैं आपने आप तो किया है नहीं है breakfast कितना time हो गया please give me some तो फिर गीता अपनी दादी मां से पूछते आप मेरे को कुछ खाने के लिए दे दो मैंने तो breakfast किया ही नहीं है student देखो जे एक आपको wording बहुत सारे wording मिले जो Tamil language में बोले जाते हैं आपको बताएगे कि तामिल लंगोज में दादी मा को दादा जी को ममी पपा को क्या बोलते हैं एक बच्चे की स्टोरी है जिसके बारे में हम बताया इसके बाद student इसका PDF के थूँ बुक exercise को करवाया जाएगा वीडियो के ध्यान से सुनना student इसके बाद आपने खुद चेप्टर को पढ़ना पीडिएफ के थूँ जैसे हमने करवाया आपने करना फियर नोट बुक अच्छे से रैडी करनी है चेक करवानी है थैंक्यू है वा नाइस टे स्टे हूम स्टे सीफ